हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? मैं शुभम पुरोहित, आपका Geography एजुकेटर, स्वागत करता हूं आपके favourite YouTube channel Magnet Brains पर। Magnet Brains जो कि फेमस है पूरे इंडिया में क्वालिटी कंटेंट सिस्टमेटिकली प्रोवाइड करने के लिए, जहां पर आपको किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक की सभी कक्षाएं मिलती हैं इंग्लिश मीडियम में, और छठवीं से लेकर बारहवीं तक हम आपको प्रोवाइड करते हैं हिंदी माध्यम में सभी कक्षाएं। साथ ही साथ अगर आप ई नोट्स और ई बुक्स लेना चाहते हैं तो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। हम लोग कक्षा ग्यारहवीं की बुक जिसका नाम है भौतिक भूगोल के मूल सिद्धांत, इसका थर्ड चैप्टर जो है हम लोग पढ़ रहे हैं। इसके पहले वाली वीडियो में मैंने आप लोगों को पाठ परिचय या चैप्टर जो ओवरव्यू में है इसके अंतर्गत मैंने ये आप लोगों को बता दिया था कि इस चैप्टर में आप लोगों को पढ़ना क्या-क्या है। तो इसका जो जो चीज़ें, जो टॉपिक्स हम लोगों को पढ़ना है, उन सभी टॉपिक्स में जो पहला टॉपिक है, नाम है भूगर्भ की जानकारी के साधन। इस टॉपिक को हम लोगों को आज की इस वीडियो में कंप्लीट करना है। आप लोगों को नाम से ही स्पष्ट हो रहा होगा कि इस टॉपिक में कौन-कौन सी चीज़ें हम पढ़ सकते हैं। दरअसल मैंने आप लोगों को बताया था कि हमारी जो पृथ्वी है ना, वो रहस्यों से भरी हुई है। तो पृथ्वी के अंतर्गत, पृथ्वी के अंदर जो है कौन-कौन सी चीज़ें मौजूद हैं और उनका पता हम लोग कैसे लगाते हैं, तो इस चैप्टर में, इस वीडियो में हम लोगों को इसी बात की जानकारी जो है वो पता, पता लगानी है। तो सबसे पहले आप वीडियो को लाइक कर दीजिए। किसी भी तरीके का कोई डाउट हो कि हम लोग किस तरीके से पढ़ रहे हैं, आपको इन्फॉर्मेशन अगर कोई चाहिए हो, पिछली वीडियो अगर आप लोगों ने देखी हो उससे रिलेटेड कोई डाउट हो तो आप लोग बेझिझक कमेंट कर सकते हैं। मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में वो सारे डाउट्स जो है ना वो क्लियर कर दूंगा। बहुत आसान भाषा में हम लोग यहाँ पर समझेंगे। धीरे धीरे जो है हम लोगों को ये चैप्टर समझना है और बहुत आसान है, कंसेप्चुअल टॉपिक है। अगर आप जुड़े रहेंगे ना तो सारी चीज़ें सिलसिलेवार तरीके से आप लोगों को समझ में आ जाएंगी। सबसे पहले जो आप लोगों को दिया गया है बहुत फैक्चुअल चीज और जो आप लोगों को याद भी रखनी है, क्योंकि यहां से ऑब्जेक्टिव जो प्रश्न है बनने की सबसे ज्यादा संभावना रहती है, वो ये कि पृथ्वी की त्रिज्या लगभग 6378 किलोमीटर है। तो पहला प्रश्न तो यहीं से बन जाता है कि भाई पहली बात तो आप लोगों को पता है ना कि त्रिज्या क्या होती है। जैसे वृत्त में त्रिज्या होती है कि केंद्र से लेकर अगर हम परिधि तक दूरी नापें तो इस चीज को बोला जाता है रेडियस यानी त्रिज्या। तो पृथ्वी की त्रिज्या की अगर बात की जाए और आसान भाषा में अगर मैं आप लोगों को समझाऊं कि ऊपर सतह से लेकर जहां जहां पर हम मौजूद हैं उसके केंद्र तक अगर हम लोग जाना चाहते हैं तो हमें जितनी खुदाई की आवश्यकता होगी ना, वो खुदाई होगी लगभग 6378 किलोमीटर। मतलब 6378 किलोमीटर हम लोगों को खोदना पड़ेगा अगर हमें पृथ्वी के केंद्र तक जो है वो पहुंचना है। तो त्रिज्या लगभग 6378 किलोमीटर है। पृथ्वी की आंतरिक परिस्थितियों के कारण यह संभव नहीं है कि कोई पृथ्वी के केंद्र तक पहुंचकर उसका निरीक्षण कर सके। देखिए बहुत अच्छी बात यहां पर बोली गई है कि पृथ्वी के अंदर की जो परिस्थितियां मौजूद है ना, इसके कारण यह पॉसिबल नहीं है, संभव नहीं है कि हम लोग यहां पर केंद्र तक जो है पहुंच सकते हैं। क्योंकि जैसे जैसे हम लोग पृथ्वी के अंदर जो है खुदाई करना स्टार्ट करते हैं या पहुंचने की कोशिश करते हैं ना, तो ताप बढ़ने लगता है और अगर ताप बढ़ेगा, गर्मी ज्यादा होगी तो हम लोग कैसे पहुंचेंगे। इसलिए केंद्र तक पहुंचना तो बहुत ही ज्यादा मुश्किल है। इवन इतना ज्यादा ताप होता है कि इस ताप पर मशीनें भी फेल हो जाती हैं और मशीनें भी गल जाती हैं, इसलिए हम लोगों को अंदर की परिस्थितियों की जानकारी बहुत कम पता चलती है अगर हम डायरेक्ट जो है खोदने की कोशिश करते हैं। तो पृथ्वी के केंद्र तक पहुंचकर उसका निरीक्षण कर सके या वहां के पदार्थ का कुछ नमूना जो है वो हम प्राप्त कर सकें। तो नमूना भी प्राप्त करना जो है ना बहुत ज्यादा मुश्किल है, क्योंकि नमूना लेने के लिए भी तो जाना पड़ेगा ना, चाहे इंसान जाए चाहे फिर मशीनें जाएं। इंसान मशीनें नहीं जा सकते, इसलिए हमें अंदर की चीजें जो है ना वो पता नहीं चल पाती हैं। यह आश्चर्य की बात है कि ऐसी परिस्थितियों में भी वैज्ञानिक हमें ये बताने में सक्षम हुए हैं कि भूगर्भ की संरचना कैसी है और इतनी गहराई पर किस प्रकार के पदार्थ जो हैं वो पाए जाते हैं। देखिए यहां पर मैंने आप लोगों को ये तो बता दिया कि भाई गहराई तक जाना बहुत बहुत ज्यादा मुश्किल है, और सिर्फ मुश्किल हमारे लिए नहीं, वैज्ञानिकों लिए वैज्ञानिकों के लिए भी ये बात बहुत ज्यादा मुश्किल है। लेकिन सलाम है ऐसे वैज्ञानिकों को जो इस बात के बावजूद कि वहां पर नहीं पहुंचाया जा, पहुंचा जा सकता, वो पृथ्वी के अंदर कौन-कौन सी चीजें मौजूद हैं, संरचनाओं का संरचनाओं के बारे में हमें बताने में सक्षम हो पाए हैं। तो ऐसे वैज्ञानिकों को क्या है, सलाम तो बनता है। तो देखिए यहां पर बहुत अच्छी बात बोली गई है कि आश्चर्य की बात है कि ऐसी परिस्थितियों में भी वैज्ञानिक हमें यह बताने में सक्षम हुए हैं कि भूगर्भ की संरचना कैसी है और इतनी गहराई पर किस प्रकार के पदार्थ जो हैं वो पाए जाते हैं। क्योंकि पहले वाले पैराग्राफ में हम लोगों ने देख लिया कि अंदर तक पहुंच पाना बहुत ज्यादा मुश्किल है, इवन इंपॉसिबल है अगर हम लोग केंद्र तक जाने की कोशिश करें। फिर भी हमें वैज्ञानिकों ने अंदर की संरचनाओं के बारे में बहुत विस्तार से जो है चीजें बताई हैं, और वो चीजें आप लोगों की बुक में भी लिखी हुई हैं, उसके लिए आप लोग चिंता ना करें, बहुत आसान भाषा में हम लोग समझेंगे। पृथ्वी की आंतरिक संरचना के विषय में हमारी अधिकतर जानकारी परोक्ष रूप से प्राप्त अनुमानों पर आधारित है। देखिए यहां पर चीजें बहुत अच्छी लिखी हुई हैं कि हमें पृथ्वी के अंदर कौन-कौन सी चीजें मौजूद है ना, ये हमें इनडायरेक्टली पता चलता है। अब देखिए डायरेक्टली तो आप समझ गए कि डायरेक्टली तो हम लोग नहीं पहुंच सकते, भाई इंपॉसिबल है यहां तक पहुंचना। अब डायरेक्टली नहीं पहुंच सकते लेकिन इनडायरेक्टली तो पहुंच सकते हैं, तो वो इनडायरेक्ट सोर्सेज के बारे में हम लोगों को विस्तार से यहां पर पढ़ना पड़ेगा। तो पृथ्वी के आंतरिक संरचना के विषय में हमारी अधिकतर जानकारी परोक्ष रूप से इनडायरेक्टली जो है प्राप्त अनुमानों पर आधारित है। तथापि इस जानकारी का कुछ भाग प्रत्यक्ष प्रेक्षणों और पदार्थ के विश्लेषण पर भी आधारित है। लेकिन ऐसा नहीं है कि हम लोगों ने सारी जो चीजें हैं वो इनडायरेक्टली या अप्रत्यक्ष तरीकों से ही ग्रहण करी है, कुछ ना कुछ हम लोगों के इनपुट जो हैं वो प्रत्यक्ष स्रोत पर भी आधारित है, मतलब डायरेक्टली भी हम लोगों ने बहुत सी चीजों का अध्ययन किया है। भले ही हम इतनी 6370 किलोमीटर तक नहीं पहुंच सकते, लेकिन कुछ किलोमीटर तक तो पहुंच सकते हैं ना, तो वो डायरेक्ट सोर्सेज भी हम लोग यहां पर पढ़ने वाले हैं। अभी घबराना नहीं है कि डायरेक्ट सोर्सेज कौन से हैं, इनडायरेक्ट सोर्सेज कौन से हैं, क्योंकि इस पे भी एक क्वेश्चन बनता है कि भाई डायरेक्टली हमें पृथ्वी की जानकारी कैसे पता चलती है और इनडायरेक्टली हमें पृथ्वी की जानकारी किन साधनों की मदद से पता चलती है। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां से बनता है। हम लोग यहां को रट, यहां पर चीजें रटेंगे नहीं, बहुत आसान भाषा में हम लोग जो है समझते हुए आगे बढ़ेंगे। वीडियो अच्छी लग रही हो, पसंद आ रही हो तो वीडियो को सबसे पहले लाइक कर दीजिए। अब देखिए हमें तो पृथ्वी की आंतरिक संरचना या जानकारी जो है पता लगानी है, तो यहां पर मैं लिख दे रहा हूं पृथ्वी की आंतरिक संरचना। तो पृथ्वी की आंतरिक संरचना मतलब पृथ्वी के अंदर कौन-कौन सी चीजें मौजूद हैं उसे पता लगाने के दो साधन हैं। एक साधन, एक सोर्स को हम लोग बोलते हैं प्रत्यक्ष स्रोत, प्रत्यक्ष स्रोत, और दूसरी चीज को बोला जाता है, इसको आप अप्रत्यक्ष भी बोल सकते हैं और इसको परोक्ष भी बोल सकते हैं। तो दूसरा जो स्रोत है वो है अप्रत्यक्ष या फिर परोक्ष। ठीक है, तो अप्रत्यक्ष और प्रत्यक्ष जो होते हैं वो स्रोत मौजूद हैं हमारे पास, जो पृथ्वी के अंदर कौन-कौन सी चीजें मौजूद हैं उसके बारे में हमें जानकारी देते हैं। तो सबसे पहले हम लोग प्रत्यक्ष स्रोत के बारे में पता लगा लेते हैं। देखिए, पृथ्वी से सबसे आसानी से उपलब्ध ठोस पदार्थ धरातलीय चट्टानें हैं अथवा वे चट्टानें हैं जो हम खनन क्षेत्रों से प्राप्त करते हैं। भाई डायरेक्टली या प्रत्यक्ष तरीके से जो चीजें हमें पता चलेंगी वो हमें कैसे पता चलेंगी? हम डायरेक्ट खुदाई करेंगे। तो खनन में जो चट्टानें मिली हुई हैं खुदाई के समय, जैसे हम कोई मान लीजिए मिनरल या खनिज की जब हम कोई खुदाई करते हैं तब जो चट्टानें निकलती हैं ना, तब हमें पता चलता है कि पृथ्वी के अंदर जो है कौन-कौन सी चीजें मौजूद हैं। दक्षिण अफ्रीका की सोने की खानें 3 से 4 किलोमीटर तक गहरी है। मतलब दक्षिण अफ्रीका में सोना मिलता है तो वहां पर जब हम खदानें खोदते हैं तो हमें पता चलता है कि हमें लगभग 3 से 4 किलोमीटर जो है वो खुदाई करनी पड़ती है। तो जब आप 3 से 4 किलोमीटर पृथ्वी की खुदाई करेंगे तो आप लोगों को पता है कि बहुत सारी चट्टानें जो हैं वो निकल कर आएंगी। जैसे कि अगर आप मान लीजिए घर पर एक पौधा लगाते हैं और या फिर थोड़ा बड़ा पेड़ लगाएंगे तो आप लोग गहराई में जैसे ही आप खुदाई करेंगे तो आप लोगों को पता चलेगा कि मिट्टी अलग-अलग कलर की आप लोगों को देखने को मिल रही है। इसी तरीके से अलग-अलग चट्टानें हमें देखने को मिलती हैं जब हम 3 से 4 किलोमीटर खुदाई करते हैं। कहां पर? दक्षिण अफ्रीका में। तो ये डायरेक्टली हो रही है, इसमें कोई मशीन का इन्वॉल्वमेंट नहीं है। यहां पर हम डायरेक्ट जा रहे हैं और खुदाई कर रहे हैं और जो चट्टानें मिल रही हैं उसका अध्ययन कर रहे हैं और पता लगा रहे हैं कि भाई पृथ्वी के अंदर कौन-कौन सी चीजें मौजूद हैं। तो दक्षिण अफ्रीका की सोने की खानें 3 से 4 किलोमीटर तक गहरी हैं, इससे अधिक गहराई में जा पाना असंभव है। देखिए असंभव है लिखा हुआ है, ऐसा नहीं है पॉसिबल लिखा हुआ है। असंभव क्यों है? क्योंकि उतनी गहराई पर तापमान बहुत अधिक होता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है भाई, इतनी नीचे आप जाओगे तो तापमान टेम्परेचर बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा। थोड़े समय तक तो आप कूलिंग कर सकते हो, लेकिन मान लीजिए कूलिंग मशीन ही फेल हो जाए, जब आप गहराई में जाएंगे तो फिर क्या करेंगे? तो इतनी गहराई पर, क्योंकि हमें तो छह हजार तीन सौ अठहत्तर किलोमीटर तक जाना है, इतनी गहराई पर जाने पर कोई मशीन काम नहीं करती। तो प्रत्यक्ष अनुमानों की जो होती हैं कुछ सीमाएं होती हैं, कुछ लिमिटेशंस होते हैं। खनन के अतिरिक्त वैज्ञानिक विभिन्न परियोजनाओं के अंतर्गत पृथ्वी की आंतरिक स्थिति को जानने के लिए परपटी में गहराई तक छानबीन कर रहे हैं। लेकिन वैज्ञानिक तो वैज्ञानिक हैं, वैज्ञानिक कोशिश करते हैं कि कैसे ना कैसे हम लोगों को पता चल जाए। भाई खनन में तो ऐसा है कि बहुत ज्यादा नीचे गहराई में, बहुत चौड़े क्षेत्र में हम लोगों को खुदाई करनी पड़ती है, लेकिन वैज्ञानिक क्या कर रहे हैं, वैज्ञानिक ड्रिलिंग की मदद से, ड्रिल मशीन की मदद से जो है पृथ्वी के अंतर्गत खुदाई कर रहे हैं और जो है हमें चीज़ें पता लगा रहे हैं। लेकिन ड्रिलिंग में एक दिक्कत है, सोचकर देखिए क्या दिक्कत हो सकती है ड्रिलिंग में। अगर मान लीजिए पृथ्वी का, पृथ्वी के एक हिस्से में हम खुदाई करते हैं और नीचे तक हम लोग जाते हैं तो ड्रिलिंग में क्या दिक्कत हो सकती है, सोचकर देखिए। एक मिनट के लिए वीडियो, वीडियो पॉज करिए, मैं आप लोगों के लिए ऊपर छोड़ रहा हूं कि क्या दिक्कत हो सकती है अगर हम पृथ्वी के नीचे जो है ड्रिल करें। अब देखिए मैं आप लोगों को बताता हूं, ड्रिल, ड्रिल करेंगे तो आप एक छोटे क्षेत्र में कर सकते हैं, इतने बड़ा जो है आप गड्ढा खोद सकते हैं, आप इतना बड़ा गड्ढा खोद सकते हैं, आपके रूम बराबर हम गड्ढा खोद सकते हैं। लेकिन सोचकर देखिए कि मान लीजिए ये पृथ्वी है और हम लोगों ने गड्ढा जो है मान लीजिए यहाँ पर खोद दिया और हम लोग सेंटर तक जाने की कोशिश कर रहे हैं। अब सोचकर देखिए आप एक बात कि गड्ढा आप लोग खोद रहे हैं और यहाँ तक आप जा रहे हैं, तो कोई जरूरी तो नहीं ना कि यहाँ से जो चीजें, जो पदार्थ निकले हैं वो यहाँ पर हम गड्ढा करें वहां से भी वही चीजें निकलेंगी। भाई ड्रिलिंग तो कोई एक पर्टिकुलर एरिया की होगी ना, एक सीमित क्षेत्र की होगी, लेकिन वो क्षेत्र की जो विशेषता है कोई जरूरी है कि अन्य क्षेत्र में भी वही चट्टानें हमें देखने को मिले। तो प्रत्यक्ष स्रोत की ये तो दिक्कतें हैं क्योंकि वो होलिस्टिकली चीजें जो है हमें पता नहीं चल पाती या विस्तार से हमें चीजें पता नहीं चल पाती कि पृथ्वी की संरचनाओं में या आंतरिक संरचनाओं में कौन-कौन सी चीजें मौजूद हैं। हमें ये, हमें बहुत अच्छे से हमें ये पता है कि भाई किसी एक पर्टिकुलर एरिया में मिट्टी अलग हो जाती है, किसी एक पर्टिकुलर एरिया में चट्टान अलग हो जाती है, तभी तो कहीं पर कोई खनिज मिलता है लेकिन दूसरी जगह नहीं मिलता। तो जब इतनी ज्यादा विविधताएं मान लीजिए पृथ्वी में मौजूद हैं तो ड्रिल मशीन की मदद से कैसे पता चलेंगी। लेकिन फिर भी वैज्ञानिक हैं, ड्रिलिंग तो कर ही रहे हैं। तो खनन के अतिरिक्त वैज्ञानिक विभिन्न परियोजनाओं के अंतर्गत पृथ्वी की आंतरिक स्थिति को जानने के लिए पर्पटी में गहराई तक छानबीन कर रहे हैं या ड्रिलिंग कर रहे हैं, आप लोग आसान भाषा में समझिए। अब कौन-कौन सी परियोजनाओं पर वैज्ञानिक काम कर रहे हैं, वो दो परियोजनाएं हैं जो आप लोगों को याद रखनी है। पहली परियोजना है डीप ओशन ड्रिलिंग प्रोजेक्ट। क्या नाम है? गहरे समुद्र में प्रबोधन परियोजना, प्रवेधन परियोजना है। मतलब गहरे समुद्र में कहीं गए, मान लीजिए हमें प्रशांत महासागर में, प्रशांत महासागर में गए और वहां पर कोई गहरा कोई गहरा इलाका है, उसकी ड्रिलिंग जो है वो कर रहे हैं। तो पहला जो प्रोजेक्ट है वो है गहरे समुद्र में प्रवेधन परियोजना है और दूसरी जो परियोजना है वो है समन्वित महासागरीय प्रवेधन परियोजना। मतलब इस परियोजना में समन्वित तरीके से कॉमन जो है, इंटीग्रेटेड तरीके से जो है वो खुदाई हो रही है सारे समुद्रों की। लेकिन फिर वही दिक्कत ड्रिलिंग में मैंने आप लोगों को बताया, ड्रिलिंग एक पर्टिकुलर एरिया की होती है, इसलिए ये दोनों जो परियोजना है ना, इनकी कुछ लिमिटेशंस है और लिमिटेशंस को हम लोग बोलते हैं सीमाएं। सीमाएं मतलब कमियां, आप समझ सकते हैं कि इन दोनों प्रोजेक्ट से हमें जानकारी तो पता लगती है, लेकिन वो जानकारी सफिशिएंट नहीं है हमारे अध्ययन के दृष्टिकोण से। लेकिन कई बार ये चीजें पूछ ली जाती हैं आप लोगों से एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कि भाई इंसान जो है वो कहाँ तक पहुँच पाया है कि या फिर कहाँ तक जो है परियोजनाएं चल रही हैं, कौन सा क्षेत्र ऐसा है, कौन सा देश ऐसा है जहाँ पर सबसे गहरी ड्रिलिंग जो है हमें देखने को मिलती है। तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हमें ये चीज़ें भी याद रखनी है। जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है कि आज तक सबसे गहरा प्रवेधन, प्रवेधन को बोला जाता है ड्रिल। देखिए मैंने आप लोगों को पता है ना कि एनसीईआरटी में कुछ बातें बहुत ज़्यादा टिपिकल क्लिष्ट हिंदी में जो है वो दी हुई होती हैं, इसलिए मेरी कोशिश हमेशा से ये रहती है कि आप लोगों के लिए जो भी इंग्लिश टर्मिनोलॉजी है, मैं उसको हिंदी जो हिंदी का जो रूपांतरण है वो इंग्लिश में भी कर दूं ताकि आप लोगों को मदद मिल जाए। और बोलते समय भी मैं इस बात का ध्यान रखता हूं कि सहूलियत रहे आप लोगों को समझने में, क्योंकि Magnet Brains की प्राथमिकता यही है कि चीज़ें आप लोगों को समझ में आनी चाहिए। समझ में आएंगी तो कोई सा भी डाइवर्सिफाइड आप लोगों से क्वेश्चन जो है वो पूछ लिया जाए एग्जाम में, आप लोग उसको हल जरूर कर देंगे। चलिए टॉपिक पर आते हैं। वीडियो अगर पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। किसी भी तरीके का कोई डाउट हो बेहिचक कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो आज तक का सबसे गहरा प्रवेधन जो ड्रिल जो है वो आर्कटिक महासागर में कोला एक क्षेत्र है, उसमें 12 किलोमीटर की गहराई तक किया गया है। अब सोचकर देखिए 12 किलोमीटर कितना कम है 6378 किलोमीटर की तुलना में, और सबसे गहरा प्रवेदन। अब देखिए ये अपने आप में एक याद करने वाली बात है कि सबसे गहरा हुआ भी तो कितना हुआ, सिर्फ 12 किलोमीटर। और 12 किलोमीटर का अध्ययन करने से हमें 6378 किलोमीटर की जानकारी कैसा पता चलेगी। लेकिन एग्जाम में आप लोगों से पूछा जाएगा कि भाई अभी तक का सबसे गहरा जो प्रवेदन है, ड्रिल है या मैन मेड जो तरीका है, उससे हमें कितने किलोमीटर की जानकारी जो है वो पता लगी है। तो आप लोग लिखेंगे कि भाई आर्कटिक क्षेत्र का एक कोला क्षेत्र है, वहां पर 12 किलोमीटर की गहराई जो है वो की गई है। इन परियोजनाओं तथा बहुत सी अन्य गहरी खुदाई परियोजनाओं के अंतर्गत विभिन्न गहराई से प्राप्त पदार्थों के विश्लेषण से हमें पृथ्वी की आंतरिक संरचना से संबंधित असाधारण जानकारी जो होती है वो प्राप्त होती है। अरे 12 किलोमीटर में ही हमें इतनी जानकारी मिल जाती है कि उसका अध्ययन हम लोग कर रहे हैं, तो सोचकर देखिए 6378 किलोमीटर में क्या होगा। तो 12 किलोमीटर से हमें थोड़ी बहुत मदद मिलती है कि भाई अंदर जो है वो चीजें किस तरीके से मौजूद होंगी। देखिए पृथ्वी के अंतर्गत अंदर जो है ना ताप इतना ज्यादा है कि चट्टानें तक पिघली हुई हैं। हम लोग देखेंगे कि कौन सी चट्टानें पिघली हुई हैं, तो ड्रिलिंग करना तो भूल ही जाइए कि कित ड्रिल मशीन ही वहां पर पिघल जाएगी अगर हम लोग खुदाई करना स्टार्ट करेंगे तो। ज्वालामुखी उद्गार, यहां पर बहुत इंपॉर्टेंट बात लिखी हुई है कि ज्वालामुखी उद्गार प्रत्यक्ष जानकारी का एक अन्य स्रोत है। हम हम देखिए यहां पर प्रत्यक्ष स्रोत ही डिस्कस कर रहे हैं सबसे पहले, क्योंकि यहां पर ड्रिल, ड्रिलिंग की बात हो रही है, तो ड्रिलिंग तो प्रत्यक्ष जानकारी है, चीजें हम लोगों को डायरेक्टली पता चल रही हैं। देखिए डायरेक्टली और इनडायरेक्टली में यही अंतर है कि जहां पर इंसान डायरेक्ट जा रहा है उसको डायरेक्ट बोल रहे हैं, और जहां पर इंसान नहीं जा रहे हैं किसी अन्य तरीके से पृथ्वी की जानकारी पता चल रही है, दूसरे पिंड से हम लोगों को पृथ्वी की जानकारी पता चल रही है, तरंगों से अगर पता चल रही है तो उसको हम इनडायरेक्ट सोर्स में काउंट करेंगे। अब देखिए ज्वालामुखी उद्गार जो एक प्रत्यक्ष जानकारी का स्रोत है, ज्वालामुखी उद्गार प्रत्यक्ष जानकारी का एक अन्य स्रोत है। जब किसी भी ज्वालामुखी उद्गार से लावा पृथ्वी के धरातल पर आता है, यह प्रयोगशाला अन्वेषण के लिए उपलब्ध होता है। इसका कहने का मतलब यह है कि हमें पता है कि पृथ्वी पर अलग-अलग देशों में अलग-अलग जगह जो है वो ज्वालामुखी मौजूद है। अब ज्वालामुखी मौजूद है, खासकर मैं एक्टिव वॉल्केनो या सक्रिय ज्वालामुखी की बात कर रहा हूं। और सक्रिय ज्वालामुखी वो ज्वालामुखी होते हैं जिनके मुंह से, मुंह को बोला जाता है क्रेटर, क्रेटर से जो है अभी भी लावा जो है वो निकल रहा है। दरअसल लावा कहीं-कहीं आपको मैग्मा भी सुनने को मिलेगा, लावा और मैग्मा एक ही होता है। अगर वो मैग्मा, जो मैग्मा जो पृथ्वी के अंदर से पिघलकर बाहर आ रहा है, मैग्मा अगर बाहर निकल जाता है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, लावा बोलते हैं। और वही पिघली हुई चीज़ जब नीचे धरती के अंदर मौजूद होती है ना तो उसको हम लोग मैग्मा बोलते हैं। तो मैग्मा और लावा जो है वो एक ही है, बस बाहर नाम कुछ और है और अंदर नाम कुछ और है। तो जब पृथ्वी के सतह पर अगर कोई ज्वालामुखी मौजूद होता है और लावा अगर मान लीजिए यहाँ से निकलता है ना, तो लावा लावा जो है वो पिघली हुई मोल्टेड जो अवस्था होती है उसमें हम लोगों को प्राप्त होता है, पिघली हुई अवस्था में हम लोगों को प्राप्त होता है। तो पिघली पिघला हुआ जो लावा है, कोई ऐसा थोड़ी ना है कि जैसे ही वो वायुमंडल में आया या सतह पर आया तब पिघला। भाई ऑब्वियस सी बात है कि वो तो नीचे से ही पिघला हुआ था और ऊपर जो है फव्वारे के रूप में जो है वो आ गया। तो नीचे पिघला हुआ था, तो जब वो लावा सतह पर आता है ना बहते हुए, तो वो प्रयोगशालाओं में जाता है। फिर देखा जाता है कि इस ज्वालामुखी से कौन-कौन सी चीज़ें निकली हुई हैं और हम अनुमान लगाते हैं कि धरती के अंदर चट्टानें जो होती हैं वो पिघली हुई अवस्था में हैं, तभी तो यहाँ से लावा जो है वो निकल कर बाहर आ रहा है। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये बात बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होगी। जैसे कि आप लोगों ने कुकर में जब खाना बनाया होगा तो कुकर में खाना कई बार सीटी से जो है ना वाष्प के रूप में जो होता है खाना जो होता है वो बाहर आ जाता है। आप लोगों ने दाल वगैरह बनाई होगी तो कई बार जो होता है ढक्कन के ऊपर दाल जो होती है आ जाती है सीटी सीटी से, तो उससे हमें पता चलता है ना कि कुकर के अंदर कौन सी चीज पक रही है। तो इससे हमें यह भी पता चलता है कि जैसे ही लावा जो है सतह पर आता है ना, तो हमें पता चल जाता है कि अंदर धरती के अंदर कौन सी चीज पक रही है या कौन सी चट्टान जो है वो पिघल रही है। तो हमें पता चलता है कि भाई आग्नेय चट्टान है, इग्निशियस रॉक है। वो हम लोग इस चैप्टर में पढ़ेंगे। अभी के लिए आप इतना समझ लीजिए कि धरातल के अंदर से जो चीज पिघली हुई चट्टानें जो हैं वो बाहर आती हैं क्रेटर से, यानी ज्वालामुखी के मुंह से, और हम लोगों को जानकारी पता चलती है पृथ्वी के अंदर कौन सी चीजें मौजूद हैं। उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये बात बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होगी। यद्यपि इस बात का निश्चय कर पाना कठिन होता है कि यह मैग्मा कितनी गहराई से निकला है। हम्म, देखिए कितनी इंपॉर्टेंट बात यहां पर बोली गई है कि भाई आपने मैग्मा निकला, लावा निकला, उससे हमें यह तो पता चल गया कि भाई कौन सी चट्टान मौजूद है, लेकिन हमें यह थोड़ी ना पता चला कि लावा कितनी गहराई से निकला है, क्योंकि क्रेटर में मशीन डालना तो पॉसिबल नहीं है, इंसान उतरना तो भूल ही जाइए। तो यदि ज्वालामुखी फूटा है कहीं पर, मान लीजिए ज्वालामुखी से लावा जो है मान लीजिए निकल रहा है, तो वो लावा कितनी गहराई से निकला है हमें कैसे पता चलेगा? हमें ये पता चल जाएगा कि भाई चट्टान पिघली हुई है और चट्टानों का अध्ययन हमें जो है या लावा का अध्ययन से हमें चट्टानों के बारे में पता चल जाएगा, लेकिन वो लावा कितनी गहराई से निकला है ये हमें पता नहीं चलता, क्योंकि वो तापमान जो होता है बहुत ज़्यादा हाई होता है। तो इसके कारण ये जो प्रत्यक्ष स्रोत है ना, ये कहीं ना कहीं फेल हो जाते हैं, क्योंकि प्रत्यक्ष स्रोतों से हमें बहुत ज़्यादा जानकारी जो है वो प्राप्त नहीं होती, क्योंकि ड्रिलिंग भी जो हुई है वो 12 किलोमीटर तक हुई है और ज़्यादा से ज़्यादा 20 किलोमीटर तक हुई है, लेकिन जो है और या फिर ज्वालामुखी निकला है, उससे हमें ये नहीं पता चल रहा है कि वो कितनी गहराई से लावा या मैग्मा निकला है। इसलिए प्रत्यक्ष स्रोत की सीमाएं मैंने आप लोगों को बताया कि ये जो होती हैं वो लिमिटेशंस होती हैं। लेकिन आप लोग याद रखिएगा, क्योंकि डायरेक्ट आप लोगों से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा कि भाई भूकंप के अध्ययन के दो स्रोत बताइए, या जो सॉरी पृथ्वी की आंतरिक संरचना को जानने के दो स्रोत बताइए, तो आप लोग लिखेंगे कि प्रत्यक्ष स्रोत और अप्रत्यक्ष स्रोत। प्रत्यक्ष में आप क्या लिखेंगे? ज्वालामुखी। आप क्या लिखेंगे? ड्रिलिंग, ये जो ड्रिलिंग हो रही है, और आप लोग इसको ब्रैकेट में भी लिख सकते हैं कि कहां पर ये ड्रिलिंग का जिक्र जो है आप लोगों ने एग्जामिनर को बताने के लिए किया है, जैसे कि आर्कटिक महासागर में कोला एक क्षेत्र है। इसी तरीके से प्रशांत महासागर में एक गर्त मौजूद है, ट्रेंच जिसको हम लोग बोलते हैं मेरियाना गर्त, ठीक है, मेरियाना गर्त, वो भी लगभग लगभग 12 किलोमीटर जो है वो गहरा मौजूद है, लेकिन हम बहुत कम किलोमीटर तक ही पहुंचे पहुंच पाए हैं, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया। और त्रिज्या जो है वो 6378 किलोमीटर है, ठीक है। उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये स्लाइड बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होगी। यहाँ पर परियोजनाएं जो है वो बताई गई हैं, उनका चित्र भी जो है वो यहाँ पर मैंने लगा दिया है, वैसे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। इसमें याद आप लोगों को ये रखना है कि प्रत्यक्ष स्रोत कौन सा था और अप्रत्यक्ष स्रोत कौन सा था। अप्रत्यक्ष स्रोतों की अगर बात की जाए तो हम लोग ये तो समझ चुके हैं कि अप्रत्यक्ष जो स्रोत हैं वो भूगर्भ की जानकारी प्रदान करने के लिए एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, क्योंकि प्रत्यक्ष स्रोत जो होते हैं उनकी कुछ सीमाएं हैं या फिर लिमिटेशन है। अब प्रत्यक्ष स्रोत की कौन-कौन सी सीमाएं हैं हम लोग देख लेते हैं। तो प्रत्यक्ष स्रोत तो हमें पता है कि अगर हम ड्रिलिंग करें, खुदाई करें, तो धीरे-धीरे जैसे ही हम लोग नीचे जाते हैं जमीन के, तापमान जो होता है वो बढ़ता जाता है। और सिर्फ तापमान ही नहीं बढ़ता, घनत्व भी बढ़ता है और दाब भी बढ़ता है। और ये बात हमें पता कैसे चलती है? दरअसल क्या है ना, जो खनन क्रिया, खनन क्रिया जब हम माइनिंग वगैरह करते हैं ना, तो माइनिंग में ये बात क्लियर होती है कि जो मजदूर माइनिंग करने जाते हैं, नीचे उतरते हैं खदानों में, वो ये महसूस करते हैं कि जैसे जैसे वो नीचे जा रहे हैं तो धरातल में नीचे जाने पर गहराई बढ़ने के साथ साथ तापमान और दबाव में वृद्धि हो रही है। और इतना ही नहीं, हमें ये भी पता चलता है कि गहराई बढ़ने के साथ साथ पदार्थ का घनत्व भी बढ़ता है। तो आप लोगों को घनत्व पता है ना कि घनत्व क्या होता है। दरअसल घनत्व एक भौतिकी या फिजिक्स का जो कॉन्सेप्ट है वो ये होता है कि एक पर यूनिट, ये घनत्व क्या होता है कि पर यूनिट यदि हम एक इकाई ऊंचाई लें, एक इकाई लंबाई लें और एक इकाई चौड़ाई लें, इसमें कितने जो है परमाणु जो है मौजूद होते हैं, इसे हम लोग क्या बोलते हैं, घनत्व। तो घनत्व में भी वृद्धि होती है जैसे जैसे हम लोग नीचे जाते हैं, क्योंकि प्रेशर बढ़ता है। प्रेशर बढ़ता है तो चट्टानें अपने पास पास आती हैं, तो परमाणु जो है वो भी पास पास आते हैं। तो ये देखिए, अगर मैं दो बॉक्स यहाँ पर बना दूं, दो बॉक्स यहाँ पर बना दूं, तो एक बॉक्स में मैं ज़्यादा जो है वो डॉट्स अगर मैं क्लिक कर दूं और दूसरा जो बॉक्स है उसमें मैं कम डॉट जो है वो बना दूं, कम डॉट बनाऊंगा तो यहाँ पर बॉक्स नंबर एक और बॉक्स नंबर दो में अगर आप लोगों से पूछूं कि किसमें घनत्व ज्यादा है, तो आप कहेंगे कि सर घनत्व जो है ना वो बॉक्स नंबर एक में ज्यादा है। तो घनत्व का मतलब क्या होता है कि अगर हम एक इकाई ऊंचाई, एक इकाई, एक इकाई लंबाई और एक इकाई अगर हम चौड़ाई की बात करें तो लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई में कितने जो है परमाणु मौजूद हैं एक इकाई में, तो उसको बोला जाता है घनत्व। तो जब हम खनन क्रिया करते हैं, जब हम खदानों में नीचे उतरते हैं, तो हमें पता चलता है कि तापमान में भी वृद्धि होती है, दबाव में भी वृद्धि होती है और घनत्व में भी वृद्धि होती है। इसीलिए तो क्या है, प्रत्यक्ष स्रोत से जानकारी लेना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। तापमान, दबाव और घनत्व में इस परिवर्तन की दर को आंका जा सकता है। पृथ्वी की कुल मोटाई को ध्यान में रखते हुए वैज्ञानिकों ने विभिन्न गहराइयों पर पदार्थ के तापमान, दबाव और घनत्व के मान को अनुमानित किया है। तो तापमान, घनत्व और दबाव के आधार पर ही है ना, हमें पृथ्वी की आंतरिक सतह में या अंदर भूगर्भ में कौन सी चीजें प्राप्त हैं या कौन सी चीज़ें स्थित हैं, इस बात की जानकारी प्राप्त होती है। तो अगर आप लोगों से ये पूछ लिया जाए कि भाई जो है अप्रत्यक्ष साधन कौन से हैं या अप्रत्यक्ष चीज़ें कौन सी हैं जिनके माध्यम से हमें भूगर्भ की चीज़ों के बारे में पता चलता है, तो आप लिखेंगे कि अप्रत्यक्ष चीज़ हैं वो है तापमान, वो है दबाव, वो है घनत्व, जिनके माध्यम से हमें पृथ्वी के आंतरिक भागों की जानकारी प्राप्त होती है। और ये बात हमें पता भी चली है जब वो खनन मजदूर नीचे जो है खदानों में जाते हैं। तो उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये जो स्लाइड है वो बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होगी। तो हम लोगों ने देख लिया कि प्रत्यक्ष जो स्रोत हैं उनकी कुछ सीमाएं हैं, लिमिटेशन है, जिनके माध्यम से हमें जो भूगर्भ है उसकी जानकारी प्राप्त नहीं होती और अप्रत्यक्ष तरीके से हमें जो है भूगर्भ की जानकारी पता लगानी होती है। और अप्रत्यक्ष तरीका कौन सा है, वो है तापमान, वो है दबाव और वो है घनत्व। ठीक है, अगर यहां तक आप लोगों को चीजें समझ में आ रही हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तुरंत वीडियो को चलिए लाइक करिए और किसी भी तरीके का अगर डाउट होता है तो आप बेहिचक कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। अपने दोस्तों के साथ भी वीडियो शेयर जरूर करना है। पर चलते हैं, पृथ्वी की आंतरिक जानकारी का दूसरा अप्रत्यक्ष स्रोत उल्काएं हैं। क्या है? उल्काएं हैं। अब आप पूछेंगे उल्काएं, हमें भाई हमें पता है जब हम पृथ्वी की उत्पत्ति पढ़ते हैं ना तो हमने बिग बैंग थ्योरी पढ़ी हुई है। बिग बैंग थ्योरी पढ़ी हुई है कि इकाई एक परमाणु मौजूद था, उसमें अनंत दाब था, इनफाइनाइट टेम्परेचर, इनफाइनाइट प्रेशर इसमें था, और जब इसमें विस्फोट हुआ तो इसको हम बिग बैंग बोलते हैं। और विस्फोट होने के बाद कण जो होते हैं वो दूर तक जाते गए, दूर तक फैल गए और इसलिए ब्रह्मांड का विस्तार हो रहा है। और धीरे धीरे इसी प्रोसीजर में सौरमंडल जो है हमारा बना। और हमारा सौरमंडल का जो अस्तित्व है ना, आप लोगों को ये तो पता ही है कि यूनिवर्स में एक बिल्कुल बिंदु के जितना भी नहीं है, नग, नगण्य है, इतना बड़ा ब्रह्मांड है। तो सौरमंडल में मान लीजिए बहुत सारे सौरमंडल में मान लीजिए हमारा सूर्य है और सूर्य के बाद बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, मान लीजिए ये ग्रह, बहुत सारे ग्रह हैं। तो यहाँ पर बहुत सारे उल्कापिंड, क्योंकि ये सारे ग्रह, सारी चीज़ें हमें पता है कि पहले एक ही तारे का रूप हुआ करती थी और उसके फूटने से ये सारी चीज़ें जो बनी हैं। अब ये सारे ग्रह बने हैं तो इसके साथ उल्कापिंड भी बने हैं। जब उल्कापिंड धरातल में कहीं आकाश में सूर्य की परिक्रमा कर रहे होते हैं तो वो अपनी कक्षा से भटक जाते हैं और वो कहीं पर पृथ्वी पर, पृथ्वी के वायुमंडल में आकर थोड़ा सा घर्षण करते हैं, जिससे कई कई बार कई बार आप लोगों ने मूवीज में देखा होगा कि विष मांग लीजिए, कोई उल्कापिंड जो है मान लीजिए गिरा, मीटियोरॉइड जब हमारी धरती पर आता है तो एक तेज प्रकाश उत्पन्न होता है। तो आप लोगों ने पुरानी फिल्में देखी होंगी जिसमें विष मांगते हैं कि यार विष हमारी पूरी हो जाएगी, दरअसल वो उल्कापिंड होते हैं। तो वो धीरे से जब, तो कुछ उल्कापिंड तो ऐसे होते हैं कि जो वायुमंडल में जैसे ही पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश करते हैं तो तेज घर्षण के कारण लाइट उत्पन्न होता है और वो वहीं पर वायुमंडल में ही नष्ट हो जाते हैं। लेकिन कई बड़े उल्कापिंड होते हैं जो लाइट के बाद भी नष्ट नहीं होते, वो पृथ्वी के धरातल पर आकर गिर जाते हैं। तो पृथ्वी के धरातल पर गिर जाते हैं, तब हम उन उल्कापिंडों का अध्ययन करते हैं तो हमें पता चलता है कि भाई उल्कापिंड जिन चीज़ों से मिलकर बना है उन्हीं चीज़ों से तो पृथ्वी बनी है। तो हमें उल्कापिंडों के अध्ययन से पृथ्वी के अध्ययन में मदद मिल जाती है। आप इसको ऐसे समझिए कि मान लीजिए आपका घर बना हुआ है और आप दीवार से मान लीजिए कोई ईंट निकाल देते हैं, दीवार से मान लीजिए आप कोई ईंट निकाल देते हैं और ईंट का आप अध्ययन करते हैं तो आप लोग गेस करते हैं कि ये वाली दीवार में ये वाली ईंट लगी हुई है तो छत पर भी इस तरीके की ईंट लगी होगी जब छत की दीवार बनी होगी, या दूसरी दीवार जब बनी होगी, बाउंड्री बनी होगी तो उसमें भी ये वाली ईंट लगी होगी और उसमें ईंट में भी ये वाला ही पदार्थ होगा। क्या एक ईंट बनने, एक ईंट को निकालने से आप लोगों को पूरे मकान की जानकारी पता चल गई? उसी तरीके से एक उल्का पिंड का अध्ययन करने मात्र से आप लोगों को यह भी पता चल गया कि पृथ्वी के अंदर कौन सी चीज मौजूद है। इसको मैं शॉर्ट में एक बार और बता देता हूं कि जिन पदार्थों से पृथ्वी का निर्माण हुआ है उन्हीं पदार्थों से उल्का पिंड का निर्माण हुआ है, क्योंकि हम लोग ये पृथ्वी की उत्पत्ति वाले चैप्टर में पढ़ चुके हैं। तो वो जो उल्का पिंड अपनी कक्षाओं के भटकने के बाद जब पृथ्वी के वायुमंडल में आते हैं तो जब वो पृथ्वी की सतह पर गिरते हैं तो उन उल्कापिंडों के अध्ययन से हमें ये बात पता चल जाती है कि उल्कापिंड अगर किसी फलाने पदार्थ के बने हुए हैं तो पृथ्वी भी उसी पदार्थ की बनी होगी। तो ये जो स्रोत हैं ये इनडायरेक्ट स्रोत हैं। इनडायरेक्ट क्यों बोल रहा हूं मैं? क्योंकि उल्कापिंड एक अलग चीज है, पृथ्वी एक अलग चीज है। उल्कापिंड की मदद से आप पृथ्वी का अध्ययन कर रहे हैं, इसलिए ये इनडायरेक्ट या फिर अप्रत्यक्ष स्रोत है। उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये बात बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होगी। परंतु उल्काओं से प्राप्त पदार्थ और उनकी संरचना पृथ्वी से मिलती जुलती है। ये उल्काएं वैसे ही पदार्थ के बने ठोस पिंड है जिनसे हमारा ग्रह पृथ्वी बनी हुई है। ठीक है, ये बात तो क्लियर कर दी है मैंने। अगर आप लोगों को किसी भी तरीके का कोई डाउट हो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं फिर से क्लियर कर दूंगा, कोई चिंता की बात नहीं है। अतः पृथ्वी की आंतरिक जानकारी के लिए उल्काओं का अध्ययन एक अन्य महत्वपूर्ण स्रोत है, लेकिन याद रखिएगा ये कौन सा स्रोत है, ये है अप्रत्यक्ष स्रोत। ठीक है, उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये बात बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होगी। नेक्स्ट स्लाइड पर चलते अन्य अप्रत्यक्ष स्रोतों की अगर हम लोग बात करें, हम लोगों ने उल्कापिंड देख लिए। उल्कापिंड क्या, मैंने आप लोगों को बता चुका हूं कि उल्कापिंड चूंकि डायरेक्टली पृथ्वी से तो निकले नहीं है, वो पृथ्वी के वायुमंडल में आए हैं और उनके अध्ययन से हमें पृथ्वी के आंतरिक भाग की जानकारी पता चल रही है। तो और कौन-कौन से अन्य अप्रत्यक्ष या इनडायरेक्ट सोर्स हैं, एक बार हम लोग देख लेते हैं। अन्य अप्रत्यक्ष स्रोतों की अगर बात करें तो उसमें गुरुत्वाकर्षण, चुंबकीय क्षेत्र व भूकंप संबंधी क्रियाएं जो होती हैं वो शामिल होती हैं। क्योंकि पृथ्वी के अलग-अलग भाग में ना गुरुत्वाकर्षण बल भी क्या होता है, अलग-अलग होता है। उससे भी हमें पृथ्वी के आंतरिक परतों की या पृथ्वी के अंदर कौन-कौन सी चीज़ें मौजूद हैं उसकी जानकारी पता चलती है। इसी तरीके से चुंबकीय क्षेत्र आप लोगों ने देखा होगा, आप लोगों ने बचपन में एक डायग्राम देखा होगा जिसमें चुंबकीय क्षेत्र जो है वो आप लोगों को बताया गया है। इस तरीके का आप लोगों ने डायग्राम जो है वो बनाया होगा पिछली कक्षाओं में। इस तरीके की जब हम यहाँ पर मैं मिटा देता हूँ एक बार।
देखिए, पृथ्वी का एक मैग्नेटिक फील्ड होता है, आप लोगों ने नॉर्थ टू साउथ इस तरीके के डायग्राम देखे ही होंगे जब पुरानी चैप्टर, पुरानी जब प्रीवियस क्लासेस आप लोगों ने पढ़े होंगे। तो ये जो मैग्नेटिक फील्ड पृथ्वी के चारों तरफ बनता है ना, इससे भी हमें पृथ्वी के आंतरिक भाग की जानकारी जो होती है वो पता चलती है। तो एक अप्रत्यक्ष स्रोत क्या हो गया, गुरुत्वाकर्षण हो गया, चुंबकीय क्षेत्र हो गया, या भूकंप संबंधी क्रियाएं होती है, क्योंकि भूकंप से भी हमें गैस ही पता चलता है, गैस वर्क ही हम लगाते हैं कि पृथ्वी के अंदर कौन कौन सी चीजें मौजूद हैं। पृथ्वी के धरातल पर भी विभिन्न अक्षांशों पर गुरुत्वाकर्षण बल एक समान नहीं होता। अगर हम अक्षांशों की बात करें, अक्षांशों की हम लोग बात करें तो ये हमें पता है ये भूमध्य रेखा है। तो इसी तरीके से जो अक्षांश रेखा है, अक्षांश हमें पता है ना, लेटीट्यूड जो लाइन होती है, तो अलग-अलग अक्षांश रेखाओं पर भी जो गुरुत्वाकर्षण बल होता है वो अलग-अलग होता है। ठीक है, तो ये देखिए लिखा गया है, यह गुरुत्वाकर्षण जो बल होता है वो ध्रुवों पर अधिक और भूमध्य रेखा पर कम होता है। मतलब यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो ग्रेविटेशनल फोर्स या गुरुत्वाकर्षण बल अधिक होता है और जो इक्वेटर होती है, जो भूमध्य रेखा होती है, वहां पर गुरुत्वाकर्षण जो बल होता है वो कम होता है। तो अलग और इस तरीके से जो अलग-अलग परिवर्तन होता है जो गुरुत्वाकर्षण बल या ग्रेविटेशनल फोर्स में, उसमें भी हमको पता चलता है कि पृथ्वी के अंदर कौन-कौन सी चीज़ें जो हैं वो आकर्षित कर रही हैं किसी एक पदार्थ को। तो इससे भी हमें पृथ्वी के आंतरिक भाग की जानकारी जो होती है वो पता चलती है। पृथ्वी के केंद्र से दूरी के कारण गुरुत्वाकर्षण बल ध्रुवों पर अधिक और भूमध्य रेखा पर कम होता है। तो हमें पता है कि पृथ्वी से अगर हम दूरी की बात करें, केंद्र से अगर हम लोग दूरी की बात करें, तो केंद्र से दूरी के कारण ही गुरुत्वाकर्षण बल ध्रुवों पर जो होता है वो अधिक होता है और भूमध्य रेखा पर कम होता है दूरी के कारण, क्योंकि हमें पता है कि पृथ्वी जो होती है वो एग्जैक्ट गोलाकार नहीं है, कहीं पर चपटी हुई है। चपटी मतलब एक, ये तो मैंने खैर कुछ ज़्यादा ही चपटा जो है आकृति जो है यहाँ पर बना दी स्फीयर रूप में, इसको आप समझ लीजिए। तो संतरे जैसा संतरा होता है, ऑरेंज होता है, ऊपर की साइड जो होता है थोड़ा चपटा होता है, तो यहाँ पर इस तरीके का जो शेप है हमें पृथ्वी का दिखाई देता है और इस शेप के कारण ही, केंद्र से दूरी के कारण ही गुरुत्वाकर्षण जो बल होता है वो ध्रुवों पर, मतलब यहाँ पर ग्रेविटेशनल फोर्स ज़्यादा होता है और इक्वेटर पर, मतलब यहाँ पर जो होता है ग्रेविटेशनल फोर्स जो होता है वो कम होता है। और आप इसको थ्री में इमेजिन करिए, ये टू इमेज जो है यहाँ पर लगी हुई है। गुरुत्व का मान पृथ्वी के द्रव्यमान के अनुसार भी बदलता है। गुरुत्व का जो मान है वो पृथ्वी के द्रव्यमान के अनुसार बदलता है। पृथ्वी के भीतर पदार्थों का असमान वितरण भी इस भिन्नता को प्रभावित करता है। अब भाई ऐसा तो है नहीं कि पृथ्वी एक तरबूज की तरह है जहां पर सारी चीजें जो है एक साथ एक ही तरीके से व्यवस्थित हैं। पृथ्वी पर कहीं पर बहुत डेंस जो है पदार्थ मौजूद हैं जिनका घनत्व बहुत ज़्यादा है, और पृथ्वी पर कुछ जगह ऐसी है जहां पर उतना घनत्व नहीं है। जब घनत्व में इतनी ज़्यादा भिन्नता होती है ना, तो वो गुरुत्वाकर्षण बल और गुरुत्व में भी भिन्नता लाती है। बहुत ज़्यादा साइंटिफिकली आप लोगों को चीज़ें नहीं समझना है। इंपॉर्टेंट सबसे पहले यह है कि भाई इनडायरेक्ट सोर्स ही पूछेंगे। अब इनडायरेक्ट इनडायरेक्ट सोर्स में आप लोगों से ये नहीं पूछेंगे कि गुरुत्वाकर्षण बल क्या होता है, चुंबकीय क्षेत्र क्या होता है, क्योंकि आप फिजिक्स नहीं पढ़ रहे हैं यहाँ पर, यहाँ पर आप भूगोल पढ़ रहे हैं। तो भूगोल की जानकारी के हिसाब से सिर्फ इतना आप लोगों के लिए पर्याप्त है कि गुरुत्वाकर्षण बल या चुंबकीय क्षेत्र या भूकंप, ये किस तरीके के स्रोत हैं, डायरेक्ट हैं या फिर इनडायरेक्ट सोर्स हैं। ठीक है, उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये बात बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होगी। नेक्स्ट स्लाइड पर चलते हैं। अलग अलग स्थानों पर गुरुत्वाकर्षण की भिन्नता अनेक अन्य कारकों से भी प्रभावित होती है। इस भिन्नता को गुरुत्व विसंगति बोलते हैं। तो अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग ग्रेविटेशनल फोर्स या गुरुत्वाकर्षण जो बल है ना, इस चीज को बोला जाता है गुरुत्व विसंगति। इंग्लिश में बोलेंगे ग्रेविटी एनोमेली। ठीक है, इसको गुरुत्व विसंगति बोला जाता है। बस इसको टर्मिनोलॉजी आप लोग याद रखिएगा, हो सकता है अति लघुत्तरीय प्रश्न आप लोगों से पूछ लिया जाए कि गुरुत्व विसंगति जो होती है वो क्या होती है। तो गुरुत्व विसंगति ये होती है कि अलग-अलग स्थानों पर पृथ्वी के अलग-अलग गुरुत्वाकर्षण बल होता है। जैसे कि ध्रुवों पर गुरुत्वाकर्षण बल अधिक होता है और भूमध्य रेखा पर या इक्वेटर पर गुरुत्वाकर्षण बल कम होता है। इसी को गुरुत्व विसंगति कहा जाता है। गुरुत्व विसंगति हमें भूपर्पटी में पदार्थ के द्रव्यमान के वितरण की भी जानकारी देती है। भाई गुरुत्व विसंगति से हमें यह भी पता चलता है कि पृथ्वी के भूपर्पटी में, अब भूपर्पटी क्या होती है मैं आप लोगों को बता दूंगा। भूपर्पटी अभी के लिए आप ये समझिए कि पृथ्वी की जो लेयर होती है, टॉपमोस्ट जो लेयर होती है, सबसे ऊपर की जो लेयर होती है, उसे भूपर्पटी इंग्लिश में क्रस्ट जो है वो पल, जो है कहा जाता है। तो ये जो गुरुत्व विसंगति है ना, इससे हमें भूपर्पटी में कौन-कौन से पदार्थ मौजूद हैं उसकी, उसके द्रव्यमान की भी जानकारी होती है। चुंबकीय सर्वेक्षण भी भूपर्पटी में चुंबकीय पदार्थ के वितरण की जानकारी देते हैं। चुंबकीय सर्वेक्षण मतलब अगर हम मैग्नेटिक फील्ड का अगर हम लोग अध्ययन करें तो उससे भी हमें ये पता चलता है कि कौन-कौन से पदार्थ पृथ्वी के अंदर भूपर्पटी में मौजूद हैं। उम्मीद करता हूं ये लाइन आप लोगों को बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होगी। भूकंपीय गतिविधियां भी पृथ्वी की आंतरिक जानकारी का एक महत्वपूर्ण स्रोत है। मैं आप लोगों को आगे बताऊं, क्योंकि भूकंप जो अर्थक्वेक जो टॉपिक है ना, वो आप लोगों को डिटेल में पढ़ना है, इसलिए यहाँ पर एक एक लाइन उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। आगे हम लोग बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, क्योंकि चैप्टर ओवरव्यू में मैंने आप लोगों को बताया भी था कि भूकंप के में जो तरंगे जो होती हैं उत्पन्न होती हैं, उन तरंगों का अध्ययन हम लोग इस चैप्टर में पढ़ेंगे। तो वहां पर ये चीजें आप लोगों को क्लियर होने ही वाली हैं कि भूकंपीय गतिविधियां भी पृथ्वी की आंतरिक जानकारी का एक महत्वपूर्ण स्रोत है, क्योंकि भूकंप जैसे ही आता है तो अलग अलग तरंगे जो होती हैं वो उत्पन्न होती हैं, जिसको हम पी एस और एल वेव्स जो हैं वो कहते हैं। अब ये पी एस एल वेव्स होती क्या है ये हम लोग आगे पढ़ने वाले हैं। तीनों अलग अलग वेव्स हैं, प्राथमिक तरंगे, द्वितीय तरंगे और धरातलीय तरंगे इनको कहा जाता है। और जब ये तरंगें उत्पन्न होती हैं ना, तो जब हम इनका अध्ययन करते हैं तो इससे हमें पृथ्वी की आंतरिक जानकारी की भी जो होती है चीजें जो होती है पता चलती हैं। उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये बात बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होगी। इस तरीके से मैग्नेट ब्रेन सीबीएसई बोर्ड के साथ Delhi board, Bihar board, UP board, MP board और राजस्थान बोर्ड में आप लोगों के लिए क्लासेस प्रोवाइड करता है। साथ ही साथ हम लोग वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश की क्लासेस भी आप लोगों के लिए चला रहे हैं। www.magnetbrains.com ये हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है जिसका इंटरफेस आप पीछे देख सकते हैं।
आप इस वेबसाइट पर जाएंगे तो सारे कोर्सेज अपडेटेड फॉर्म में, सिंक्रोनाइज्ड वे में आप लोगों को नजर आएंगे, वहां से आप एक्सेस कर सकते हैं। डे टू डे अपडेट्स के लिए आप हमारे सोशल मीडिया चैनल्स को भी फॉलो कर सकते हैं। जिन सोशल मीडिया चैनल्स पर हम उपलब्ध हैं वो हैं YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, Telegram और व्हाट्सएप चैनल। आपको करना क्या है, इन सभी चैनल्स को सब्सक्राइब करना है और आज की इस वीडियो को लाइक करना है। आज की इस वीडियो में हम लोगों ने प्रत्यक्ष स्रोत और अप्रत्यक्ष स्रोत के बारे में पढ़ा है। बहुत आसान टॉपिक है, बस आप लोगों को एक लिस्ट बना लेनी है प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष स्रोत की, ताकि डायरेक्टली अगर क्वेश्चन आ जाए तो आप लोगों की टिप्स या मुंह पर जो है वो एकदम रटा होना चाहिए और फट से आप लोग जो है वो लिख दें। ई नोट्स और ई बुक्स के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हैं और वहां से आप लोगों को एक्सेस मिल जाएगी। आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं Next Video में। Thank you, thank you.